नमस्कार लाइफ सिटीज देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अक्षे आनन्द आज याने की 18 जून को बिहार बंद बुलाया गया था या बंद बिहार में बढ़ रहे अब राद और इंटर्मीडियेट के रिजल्ट में हो रही गड़बड़ी के खिलाफ बुलाया गया था राजद और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने भी इसका समर्थन करने की बात कई थी लेकिन अब राजद ने बंद के समर्थन को लेकर यूटर्ण ले लिया है और राजद ने यह साफ कर दिया है कि वह आज बुलाये गए बिहार बंद को समर्थन नहीं कर रही है और एवं राजद के कारिकरता अज सडकों पर नहीं उतरेंगे हलाकि कल हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा जो की जीतन रामाजी की पार्टी है उसमें बंद का समर्थन करने की बात कही थी इसकी जानकारी हम के राश्ट्रिय प्रवक्ता दानिश रिजवान में दी थी अब आज क्या कुछ हालात होते हैं या देखना होगा अगर राज़त जैसी बड़ी पार्टी बंद के समर्थन में ना आए तो यह बंद असफल भी हो सकता है आगे की अपडेट्स भी हम आप तक पहुचाते रहेंगे आपको बता दे कि यह बंद पहले 16 जून को बुलाया गया था लेकिन 16 जून को इद होने की वज़े से इसे 18 जून तक के लिए स्थगित कर दिया और अब लास्ट मुमेंट पे राज़त का यूटर्ण बंद को असफल बनाने के लिए काफी हो सकता है बिहार से जूरी तमाम खबरों के लिए आप बने रहें लाइए लाइफ सिटीज के साथ अब हमें फेस्बुक पर लाइक और यूट्यूब पर सबस्क्राइब करें साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं नमस्का